दोस्तों नमस्कार, मैं हूं केशरी पांडे और आप देख रहे हैं Uncut Crime Coverage. दोस्तों दिवाली पे पूरे देश में बड़े हर्षोल्लास के साथ दिवाली का त्यौहार मनाया गया, लेकिन बहुत सारी जगहों पे ऐसी छुटपुट बातें हुई हैं जो हमारे आपके शायद नॉलेज में नहीं है, या फिर हमारे अगर आपके नॉलेज में है भी तो उन घटनाओं को इतना ज़्यादा प्राथमिकी नहीं दी गई, क्योंकि दिवाली के हर्षोल्लास में ये घटनाएं दब के रह गई। जी हाँ दोस्तों, आज की जो सच घटना मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये हरियाणा के सोनीपत की है। दरअसल हरियाणा के सोनीपत में एक बहुत छोटा सा मोहल्ला है जिसका नाम है कुलदीप नगर। इस कुलदीप नगर में एक आदमी है जो बेसिकली लखीमपुर खीरी का रहने वाला है। इस आदमी की दो बेटियां हैं, बड़ी बेटी की उम्र इसमें सात साल है और छोटी बेटी की उम्र सिर्फ और सिर्फ चार साल है। दिवाली वाले दिन सुबह के लगभग साढ़े दस बजे बड़ी वाली जो बेटी होती है अपने पापा से कहती है कि पिताजी मुझे कुछ पैसे दे दो, मुझे पटाखे लेने हैं, मुझे फुलझड़ियाँ लेनी हैं, क्योंकि आसपास के बच्चे खेल रहे हैं, मेरे पास बिल्कुल भी ऐसा कुछ नहीं है कि मैं खेल पाऊँ। कुछ भी हो, बाप बाप होता है। ये बेटी जो थी बहुत ही गरीब परिवार से बिलोंग करती थी। इसका जो बाप था वो एक छोटी सी फैक्ट्री में जो ये बच्चों के लिए कुछ चटपटी चीज़ें बनाने वाली चीज़ों में पैकिंग का काम करता था। और आप जानते होंगे कि इस लेवल पे सैलरी कितनी होती है, शायद दस बारह हज़ार भी नहीं मिलते पूरे महीने के, लेकिन बच्चों की ख्वाहिश हर माँ बाप ज़रूर पूरी करते हैं और यही हुआ इस बाप के साथ। इसने बोला ठीक है बेटा पैसे ले लो, मेरे पास अभी टाइम नहीं है, मैं जा रहा हूँ, मुझे आज कुछ काम है, और पैसे जाके पैसे लेके जाके अपना पटाखे वगैरह लेके चली आओ। शायद बाप के मन में कोई आशंका नहीं थी, बिल्कुल अपनी तरफ से बिल्कुल कंफर्म था कि बेटी हमेशा जाती है किराने की दुकान से सामान लाती है, तो पटाखा भी लेने जाएगी तो ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। और जब बच्ची को पैसे देता है, बच्ची भी पैसे लेके जाती है <clears throat> तो कम से कम डेढ़ घंटे तक वापस नहीं आती है। इसी दौरान ये जो बाप होता है अपने काम से घर से बाहर चला जाता है। बच्चे की माँ जो होती है <clears throat> अपनी छोटी बेटी को लेकर बाहर जाके अपनी बेटी को बहुत खोजती है, आसपास लोगों से पूछती है, लेकिन बच्ची का कुछ अता पता नहीं चलता है। फाइनली बाप को कॉल किया जाता है। बच्ची का पिता जो होता है दौड़ता भागता बदहवास आता है और अपने बच्ची को आसपास बहुत जतन करके पूछना शुरू कर देता है, लेकिन बच्ची का कहीं कोई सुराग नहीं पता चलता। फाइनली ये लोग जाते हैं नियरेस्ट पुलिस थाने में एफआईआर करवाने के लिए। पुलिस वाले एफआईआर भी नहीं लिखते और वो बोलते हैं कि आपकी बच्ची आसपास ही कहीं खेल रही होगी, दिवाली का त्यौहार है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर रात तक बच्ची नहीं आती तो मेरे पास आके एफआईआर लिखवाना। और जब रात की बात छोड़िए, जब शाम के लगभग साढ़े छः बज गए, जब चारों तरफ धूम धड़ाका चालू हो गया, दिवाली का हर्षोल्लास अपने चरमोत्कर्ष पे था, उस समय आसपास के लोग भी इस आदमी का साथ देते हैं, नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में जाते हैं और पुलिस एफआईआर लॉन्च करती है। पुलिस एफआईआर लॉन्च करने के बाद जब अपने सर्च अभियान में जुटती है तो रात के दस बज के पंद्रह मिनट पे पास उसके घर के पीछे ही एक छोटा सा खुला सा पार्क था। पार्क में बहुत सारी आसपास झाड़ियाँ होती हैं। उस झाड़ियों में ये जो बेटी थी सात साल की, वो बेचारी वहाँ पे बेजान पड़ी हुई थी, उसके अंदर प्राण नहीं थे, वो इस दुनिया को छोड़ के जा चुकी थी।
सबसे बड़ी बात यह थी कि उस बच्ची के शरीर पे एक भी कपड़ा नहीं हुआ था, एक भी कपड़ा नहीं था और बच्ची इस दुनिया को छोड़ के जा चुकी थी। पुलिस वाले जो होते हैं वो एक घटना को कई एंगल से तलाशने की कोशिश करते हैं। हालांकि पुलिस ने इसको आसानी से एक फर्म डिटरमाइंड केस कंसीडर न करते हुए इसको ये सोचा है कि इस घटना में कहीं ना कुछ इन्वॉल्वमेंट ज़रूर है। उस इन्वॉल्वमेंट पहुंचने की पूरी की पूरी कोशिश कर रही है जो पुलिस वाले पुलिस वाले हैं। आशा करता हूँ इसका जो निदान होगा वो ज़रूर मिलेगा। इस घटना को प्राथमिकी प्राथमिकी से हर एक न्यूज़ चैनल ने कवर किया है। रीज़न ये है कि सात साल की बच्ची भले ही है है तो अपने माँ बाप की लाडली ही। जान चाहे जानवर की हो या फिर कीड़े मकोड़ों की हो या फिर आदमियों की हो, जान जान होती है। और इसीलिए अपने बच्चों का ख्याल रखें ना अपना ख्याल रखें, क्योंकि ये चीज़ें बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हैं आज के डेट में। आपकी सुरक्षा, मेरी सुरक्षा, तीसरे किसी की सुरक्षा, अगर हम आप जिम्मेदार नहीं बनेंगे तो कोई तीसरा जिम्मेदारी नहीं लेगा। आइए दोस्तों, सबक लेते हैं इस घटना से। मिलते हैं कल एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, अपनों का ख्याल रखिएगा, क्योंकि टाइम बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल है और इन चीज़ों पे फोकस करने की बहुत ज़रूरत है। तब तक मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।